दोस्तों, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि अगर हमको किसी कार्य के अच्छे और बुरे का पता करना है तो तुलना कर लीजिए, आपको अपने आप पता चल जाएगा। तो आज हम भी तुलना करना चाहते हैं मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में 18 अगस्त को चयनित शिक्षकों और बेरोजगारों पर जो कार्यवाही की गई और जन आशीर्वाद यात्रा का जो इतना बड़ा आयोजन हुआ, उसमें आखिर प्रशासन ने क्या किया। दोनों घटनाओं को अगर देखा जाए तो इस तरीके से लग रहा है कि जैसे भोपाल में प्रशासन ने कार्रवाई करके ये परिचय दिया अपने मन में कि देखिए हम कितने कानून के रक्षक हैं, हम बाकायदा कानून का पालन सभी जगह समान रूप से करवाते हैं। तो जन आशीर्वाद यात्रा में कहाँ चला गया वो प्रशासन, कहाँ चले गए IAS IPS, या फिर अपनी आंखें मूंद ली कि हमें कुछ नहीं दिखाई दे रहा। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं Saral Talk. दोस्तों, सभी से एक अपील है कि इस आवाज को सब्सक्राइब कीजिए और इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर शेयर कीजिए। साथ ही साथ Saral Talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को भी फॉलो कीजिए। दोस्तों, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में 18 अगस्त को चयनित शिक्षक बेरोजगार आए, सबको पता है। उनकी सिर्फ विचारों की एक ही मांग थी कि हमें rojgar चाहिए, समय पर भर्तियां चाहिए और चयनित शिक्षकों को नियुक्ति चाहिए। उनको जगह तक बैठने के लिए नहीं दी गई और police प्रशासन ने FIR की, साथ ही साथ कई धाराएं उन पर लगाई कि जैसे पता नहीं वो कौन से बड़े आतंकवादी हैं, मुजरिम हैं। तो दूसरी तरफ जब हमारा ध्यान जन आशीर्वाद यात्रा की ओर जाता है, ज्योतिरादित्य सिंधिया जो कि हाल ही में नागरिक उड्डयन मंत्री बने हैं, जन आशीर्वाद यात्रा को लेकर के बेहद उत्साहित थे। ऐसा लग रहा था कि जैसे पता नहीं बड़ा कौन सा तीर मार दिया प्रदेश में। उनके आने के बाद जैसे चयनित शिक्षक, अतिथि शिक्षक, बेरोजगार, एमपी police भर्ती वालों को बड़ी खुशी की लहर दे दी हो इन्होंने। इनके सबके परिवार खुशहाल हो गए हों और उसके लिए वो लोगों से आशीर्वाद लेने के लिए निकल पड़े हैं, वो भी रथ पर बैठ करके। हमने तो यही देखा और सुना था कि जब कोई अच्छा काम करता है तब वो रथ पर निकलता है, लेकिन ये रथ पर क्यों निकले हमारी समस्या पर है। फिर भी ठीक है, चलिए उनके मन में संतुष्टि रहे, क्यों निकले। लेकिन जब हम उनकी रथ यात्रा को देखते हैं तो कई बातें ध्यान में आती हैं। जो प्रशासन दिन रात कोरोना की भीड़ को लेकर के कि कोरोना फैलेगा राग अलापता है, जिस जिस जिले से जन आशीर्वाद यात्राएं निकली हैं, क्या उन्हें दिखा नहीं कि कितनी भीड़ थी? क्या दो चार लोग थे वहां पर? क्या सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो रहा था? वहां के IAS IPS के आंखें मूंद करके बैठे थे? क्या उन्हें नियमों के बारे में वहां पता नहीं था? क्या यहाँ पर नियमों की धज्जियां उड़ाने की परमिशन दे दी गई थी? ये वो सारे सवाल हैं जो जायज़ हैं, उठते हैं। आखिर प्रशासन यहाँ क्यों उसका शौर्य गायब हो जाता है? क्यों police के कंधों के सितारे गायब हो जाते हैं? क्यों IAS IPS जो है नजरें झुकाए खड़े रहते हैं, यहाँ पर नियमों का पालन क्यों नहीं?
जब दूसरी ओर चयनित शिक्षक बेरोजगार अपनी जायज मांगों के लिए जाते हैं तो भोपाल में उन्हें बैठने तक का स्थान नहीं दिया जाता। क्या ये अपना नाम बदल देते अपने आयोजन का? चयनित शिक्षक कह देते हम आशीर्वाद लेने जा रहे हैं, बेरोजगार कह देते हम आशीर्वाद लेने जा रहे हैं सड़कों पर। तो क्या पुलिस प्रशासन आशीर्वाद के नाम पर इनको आज्ञा दे देता कि हाँ आप आशीर्वाद लेने जा रहे हैं, जा सकते हैं, बस प्रदर्शन वैसा मत कीजिए, आंदोलन मत कीजिए, इसको प्रदर्शन का नाम दीजिए। अगर ऐसा है तो भोपाल के डीआईजी irshad wali जी बता दें कि हाँ ये आशीर्वाद के नाम पर आ सकते हैं, क्योंकि जन आशीर्वाद यात्रा जो इंदौर के देवास से scindia जी की शुरू हुई, उन पर तो किसी ने नहीं रोका। खूब धूम धड़क्का, भीड़ भाड़ इस तरीके से थी कि जैसे कोरोना फैलाने के लिए आए हों आशीर्वाद के नाम पर, और उसका जो गुनाह भुगतेगी बाद में जनता भुगतेगी। हम तो लॉकडाउन लगा करके जो है अपना पल्ला झाड़ लेंगे। देखिए आप लोगों ने मास्क नहीं लगाया था ना, फैल गया कोरोना। ये नहीं कहेंगे कि हमने जन आशीर्वाद यात्रा का आयोजन किया था, उसका झुंझुना बजाया था दिन रात, उसकी वजह से फैला, वो नहीं कहेंगे। तो ये वो सारे सवाल हैं जिसका जवाब अधिकारियों को अपने आप से मांगना चाहिए। हम नहीं पूछ रहे हैं, अपने आप से, अपनी आत्मा से मांगिए कि आपने चयनित शिक्षकों के साथ, बेरोजगारों के साथ ठीक किया और जन आशीर्वाद यात्रा में जो इतना बड़ा आयोजन हुआ उस पर क्या कार्रवाई आपने की, ये भी आपको बताना चाहिए। नहीं की तो अपनी आत्मा से सवाल पूछिए कि हमने क्यों नहीं की। दोस्तों, इस पूरे वीडियो पर और scindia जी की जन आशीर्वाद यात्रा पर, मध्यप्रदेश के मुखिया shivraj singh chouhan पर आप क्या सोचते हैं, क्या कहते हैं इस पूरे मामले को लेकर के कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ Saral Talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को भी फॉलो कीजिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।